पहले आपको मैं UX के बारे में समझा देता हूँ। UX क्या होता है, मतलब मैं ज़्यादा टेक्निकली नहीं जाऊँगा। ये टिकटॉक जो था उसमें वीडियो अपलोड करने का जो फंक्शन था वो प्लस का बटन नीचे बीच में दिया हुआ था और इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटर्स को आसानी हुआ, फटाफट प्लस पे क्लिक किया, वीडियो बनाया डाल दिया, प्लस पे क्लिक किया, वीडियो बनाया डाल दिया। अगर ऐड आप देखते हो ना, ऐड मतलब अगर आप application बनवाते हो और उसमें इंटरस्टिशियल ऐड वगैरह डलवाते हो, गूगल के एड्स डलवाते हो, तो गूगल के एड्स में जब ऐड आता है, रिवॉर्डेड वीडियो ऐड या इंटरस्टिशियल ऐड, तो वो क्या करता है, इंस्टॉल का बटन कि लोग उस पर क्लिक करें वो राइट साइड में देता है और कैंसिल का बटन लेफ्ट साइड में देता है। अगर ऐसा होता कि कैंसिल का बटन राइट साइड में दिया रहता और इंस्टॉल का बटन लेफ्ट साइड में, तो लोग ज़्यादा इंस्टॉल नहीं करते, क्योंकि कभी-कभी गलती से भी लोग इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं, इंस्टॉल कर लेते हैं। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं UI and UX के बारे में। UI मैंने आपको पिछले वीडियोस में या फिर कभी ना कभी बताया होगा, UI यानी कि डिज़ाइन, जो हमारे application का UI design होता है, यानी उसका इंटरफेस कि वो कैसा दिखेगा। डिज़ाइन से हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि application का जब कोडिंग होगा तो वो कितना अच्छा दिखेगा, ठीक है। पर आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ UI and UX के बारे में, यूज़र एक्सपीरियंस के बारे में, ठीक है। UX का मतलब होता है यूज़र एक्सपीरियंस, ठीक है। अब UX क्या होता है और आखिर इससे क्या फ़ायदा है आपके application को या किसी भी तरीके के application को, ठीक है। पहले आपको मैं UX के बारे में समझा देता हूँ। UX क्या होता है, मतलब मैं ज़्यादा टेक्निकली नहीं जाऊंगा, ये सभी चीज़ों में होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ application फील्ड में ही होता है या सिर्फ वेबसाइट डेवलपमेंट या फिर सॉफ्टवेयर फील्ड में होता है, ये सभी जगह होता है, ठीक है। अब ये सभी जगह इसलिए होता है क्योंकि दोस्तों यूज़र एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब समझ के चलिए कि आपका जो डोर है, ठीक है, आप लोग डेली लाइफ में आप लोग दरवाज़ा बंद करते होंगे तो ज़्यादातर हमारा जो डोर रहता है उसका लॉक सिस्टम राइट साइड में दिया रहता है, डोर के राइट साइड में लॉक सिस्टम होता है। अगर ऐसा हो कि डोर के लेफ्ट साइड में या बीच में या ऊपर कहीं लॉक सिस्टम दे दिया जाए या कुंडी वगैरह लगाने के लिए बाहर से ऐसा कुछ सिस्टम रहे, तो आपको क्या अच्छा लगेगा? वो वहाँ पे आपको थोड़ी परेशानी होगी, क्योंकि हमारी बचपन से आदत रही है कि हम लोग बीच में राइट कॉर्नर पर रहता है, हम फटाफट कुंडी वगैरह लगा देते हैं और बाहर जहाँ हमें चले जाना है जा सकते हैं, ठीक है। वैसे ही दोस्तों application फील्ड में भी होता है। अब application फील्ड में ऐसा क्या होता है और UX कैसे, मतलब ऐसा क्यों ज़रूरी है application फील्ड में, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों आप सभी ने टिकटॉक देखा होगा। टिकटॉक application दोस्तों बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था उसके UX की वजह से। UX यानी कि यूज़र एक्सपीरियंस इतना बेस्ट था, इतना ज़्यादा बेस्ट कि लोग उसे बार बार यूज़ करने आते थे। आप सभी को मैं बता दूं कि यूट्यूब ने भी बाद में उसके एक बेस्ट फीचर को यूज़ किया है अभी अपडेटेड उनके application में। खैर वो क्या है मैं आपको पहले बता देता हूँ। दोस्तों आप सभी को पता है कि टिकटॉक जो था उसमें वीडियो अपलोड करने का जो फंक्शन था वो प्लस का बटन नीचे बीच में दिया हुआ था, और इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटर्स को आसानी हुआ, फटाफट प्लस पे क्लिक किया वीडियो बनाया डाल दिया, प्लस पे क्लिक किया वीडियो बनाया डाल दिया, ठीक है। यही जो मेन फीचर, मतलब क्रिएटर्स बहुत ज़्यादा हो गए, क्रिएटर्स ही यहाँ पे व्यूवर्स थे और व्यूवर्स ही बाद में वापस क्रिएटर्स बने, ठीक है। तो वैसा ही यूट्यूब पे भी अगर आप जाके देखेंगे उनका old UI, old user experience भी कह लीजिए, कि उनका पहले जो अपलोड करने का बटन था वो ऊपर रहता था, या फिर उसके पहले की बात करूं तो साइड में एक मेनू फंक्शन था वहाँ पे हुआ करता था, आप अपलोड कर सकते हो। बट ज़्यादातर जो हमने ज़्यादा यूज़ किया है वो राइट ऊपर राइट कॉर्नर में रहता था अपलोड का बटन, वहाँ पे क्लिक करो आप अपने वीडियो को अपलोड कर सकते हो। पर अभी जो यूट्यूब ने अपडेट डाला है वहाँ नीचे ही प्लस पे बटन पे क्लिक करो, वीडियो शॉर्ट्स जो आपको डालना है फटाफट डाल दो। ये यूज़र एक्सपीरियंस को इम्प्रूव करने से क्या होता है कि लोग ज़्यादा आपके application पे टिके रहते हैं, ठीक है। एक और छोटा सा एग्जांपल देके बताता हूँ दोस्तों। जब हम application इंस्टॉल करते हैं, जब भी हम कोई भी application को इंस्टॉल करते हैं और <clears throat> वहाँ पे मतलब जो परमिशंस लेता है जब वो application, तो अलाउ का बटन आता है। अलाउ का बटन कभी भी आप देखिएगा हाईलाइटेड रहता है और राइट साइड में रहता है, ना कि लेफ्ट साइड में। लेफ्ट साइड में डिनाई का बटन रहता है और वो थोड़ा लाइट रहता है। तो उससे क्या होता है, हमको ऐसा एक मेंटली हमको ऐसा लगता है यस हमें इस पर ही क्लिक करना है, अलाउ पे ही क्लिक करना है, क्योंकि वो राइट साइड में है। और ज़्यादातर हम फ़ोन राइट हैंड से यूज़ करते हैं, फटाफट इस अंगूठे से क्लिक कर देते हैं अलाउ अलाउ अलाउ, और वो हमारे सारे परमिशंस ले लेता है। और एक तरफ से मतलब ये मेंटली हमारे अंदर है कि यस हमको उस बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यूज़र एक्सपीरियंस application का जितना बेस्ट रहेगा, आपके application के यूजेस यूज़ होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। फिर आप किसी भी application में देखिए, शेयर बटन कभी भी राइट साइड में होता है। वीडियो स्ट्रीमिंग application में शेयर बटन राइट साइड में होता है। टिकटॉक application में भी शेयर बटन राइट साइड में था। आप इमेजिन करके देखिए कि अगर टिकटॉक application के सारे मेनू लेफ्ट साइड में होते तो कितनी परेशानी होती। ये वाला हम हैंड ना यूज़ करके फिर इससे शेयर करो या फिर अंगूठे को यहाँ पे ला के शेयर करो, वो थोड़ा अजीब सा दिखेगा, अजीब सा लगेगा। और वो वहाँ से क्या होता है, यूज़र एक्सपीरियंस बैड पड़ता है, मतलब ख़राब हो जाता है और लोग उसे उस application को यूज़ ना करके उस application को यूज़ करते हैं जहाँ पे यूज़र एक्सपीरियंस बेस्ट हो। दोस्तों UI और UX ये दोनों application का फर्स्ट स्टेप रहता है। एप्लीकेशन डेवलपमेंट या फिर वेबसाइट डेवलपमेंट का फर्स्ट स्टेप रहता है। आप जब भी application बनवाते हो तो आप अपने application में कौन से फंक्शन को किस साइड रख रहे हो और वो आपके यूज़र एक्सपीरियंस को किस तरीके से बढ़ा रहा है, ये आपको समझना पड़ेगा। अगर आपका application बहुत ज़्यादा भी दमदार नहीं है लेकिन आपका यूज़र एक्सपीरियंस बहुत अच्छा, आपने UX सोच समझ के अपने application को बनाया है, तो आपका application ज़रूर सक्सेस होगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं छोटे application की बात करूँगा, बहुत ज़्यादा बड़े application की बात नहीं करूँगा। अगर आपने एक वीडियो स्टेटस का application बनाया है, ठीक है, तो <clears throat> आप सभी को पता है लोगों को आदत पड़ चुकी है वीडियो स्वाइप करके देखने की। उसके बाद में न्यूज़ एप्लीकेशंस भी आए, वो भी ज़्यादातर लोग स्वाइप करके देखते थे, ठीक है। अभी भी स्वाइप स्वाइप करके ही देख रहे हैं ज़्यादातर, आदत पड़ चुकी है क्योंकि स्वाइप करने से मतलब अंगूठा सामने नहीं, आस पास ऊपर करना है, दूसरा न्यूज़ दिख गया हमें, तीसरा न्यूज़ दिख गया, वैसे ही और राइट साइड में शेयर, उसके बाद में डाउनलोड या फिर व्यू, बहुत सारे फंक्शन साइड में दिए रहते हैं, फॉलो का बटन दिया रहता है, उसकी प्रोफाइल पे जाता है, ये सब राइट साइड में रहते हैं क्योंकि हमारा आदत राइट साइड से, हम ज़्यादातर लोग राइट हैंड ही होते हैं, लेफ्ट हैंड ही बहुत कम होते हैं, ठीक है। तो जब भी आप application बनाते हो तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आप राइट साइड में रखिए, ठीक है। और आप एक और छोटा सा एग्जांपल दो क्या, अगर ऐड आप देखते हो ना, ऐड मतलब अगर आप application बनवाते हो और उसमें इंटरस्टिशियल ऐड वगैरह डलवाते हो, गूगल के एड्स डलवाते हो, तो गूगल के एड्स में जब ऐड आता है, रिवॉर्डेड वीडियो ऐड या इंटरस्टिशियल ऐड, तो वो क्या करता है, इंस्टॉल का बटन कि लोग उस पर क्लिक करें, वो राइट साइड में देता है और कैंसिल का बटन लेफ्ट साइड में देता है। अगर ऐसा होता कि कैंसिल का बटन राइट साइड में दिया रहता और इंस्टॉल का बटन लेफ्ट साइड में, तो लोग ज़्यादा इंस्टॉल नहीं करते, क्योंकि कभी-कभी गलती से भी लोग इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं, इंस्टॉल कर लेते हैं उस application को। और कट करने का बटन राइट साइड में ना देके लेफ्ट साइड में दिया रहता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, UX को समझना है पहले आपको, यूज़र एक्सपीरियंस को सिंपल सीधी भाषा में मैंने आपको समझाया, बहुत छोटे एग्जाम्पल दिए हैं, बट इससे आपको बहुत डिटेल में समझ में आएगा कि UX कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। आप भी डेली लाइफ में कोई भी application को इंस्टॉल कीजिए, UX यानी कि यूज़र एक्सपीरियंस जितना बेस्ट रहेगा उस application का, वो उतना ही ज़्यादा यूज़ होता है। UI बहुत ज़्यादा मैटर करता है। देखिए दोस्तों क्या होता है, UI आपके application को दर्शाता है, पर पहले तो दिखाता है। जितना बेस्ट चीज़ हम, हमें ना अंदर से आदत है ये, जब भी हम कोई चीज़ अच्छी हमें जो लगती है हम उसको यूज़ ज़रूर करेंगे। आईफोन में बहुत ज़्यादा एडवांस फीचर नहीं है, ठीक है, एंड्रॉयड में तब भी हम बहुत कुछ छोटी छोटी चीज़ें कर सकते हैं जो हम आईओएस में नहीं कर सकते हैं। स्टिल आईओएस लोगों को बहुत पसंद आता है क्योंकि उसका UI और UX इतना बेस्ट रहता है, इतना स्मूथ रहता है कि हमें उसे यूज़ करने में ही बहुत मज़ा आता है। भले ही उसमें एडवांस फीचर ना हो, भले उसमें ऐसे एप्लीकेशंस ना हो जो एंड्रॉयड में है, स्टिल हम वो यूज़ करते हैं, देखने में भी मज़ा आता है, कुछ अच्छा दिख रहा है, और जो चीज़ हमारे आंखों को दिखती है अच्छी वो हम बार बार यूज़ करते हैं। तो हमेशा दोस्तों याद रखिए कि UI और UX जितना बेस्ट रहेगा उतने आपके application पे ग्रोथ होगा, या फिर आपका application सक्सेस होगा, या फिर आपके application को ज़्यादा से ज़्यादा लोग यूज़ करेंगे। ये सभी चीज़ आपके application के साथ होंगी जब आपका UI और UX बेस्ट रहेगा, क्योंकि application का फर्स्ट स्टेप रहता है। आई होप दोस्तों आपको UI और UX के बारे में डिटेल्ड में समझ में आ गया होगा। अगर नहीं भी आया है तो भी आप मुझे कॉल कर सकते हो, अपने application को अपग्रेड करा सकते हो, उसके UX को और ज़्यादा बेटर बना सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक तो कीजिए, साथ में सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।